हेलो एवरीवन, तो chemistry सीरीज में हमारा टॉपिक चल रहा था radioactivity यानी कि रेडियो धर्मिता। तो जितना भी अभी तक हमने radioactivity में कंप्लीट किया है वो एक बार हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं और इसी के साथ आज की वीडियो के साथ ही radioactivity टॉपिक हमारा जो है वो पूरा खत्म हो जाएगा। तो अभी तक हमने पढ़ा कि हमारे जितने भी एलिमेंट्स पीरियोडिक टेबल में हैं सभी radioactivity शो नहीं करते। ऐसा क्यों है? क्यों कुछ एलिमेंट्स ही जो है आपका radioactivity जो है आपका शो करते हैं? इसका रीजन हमने देखा था कि केवल वो एलिमेंट्स जिनका जो न्यूक्लियस होता है वो अनस्टेबल होता है, तो अनस्टेबल न्यूक्लियस होने के कारण कुछ एलिमेंट्स जो है आपका radioactivity जो प्रॉपर्टी है वो शो करते हैं। और अनस्टेबल न्यूक्लियस क्यों है? क्योंकि जो आपका एटम है, एलिमेंट्स है, तो उसका जो एटम के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में क्या है आपका नंबर ऑफ जो आपके प्रोटॉन है प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो आपका जो मास नंबर है उसमें जो प्रोटॉन्स है और न्यूट्रॉन्स है, क्योंकि दोनों के बीच का जो डिफरेंस है बहुत ज़्यादा हो जाता है आपका, इसलिए वो जो न्यूक्लियस क्या हो जाता है आपका अनस्टेबल न्यूक्लियस हो जाता है और इसके कारण ही वो जो एटम होगा आपकी कैसी प्रॉपर्टी शो करेगा, रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो करेगा। तो ऐसे एलिमेंट जो क्या कहलाते हैं आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट कहलाते हैं। साथ ही हमने देखा था कि वो एलिमेंट्स जिनका जो एटॉमिक नंबर है 82 से ज़्यादा है, तो वो जो ऐसे एलिमेंट्स हैं वो उनमें मैक्सिमम देखा गया है, ऐसे एलिमेंट्स जो है रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी जो है शो करते हैं। 82 एलिमेंट नंबर किसका है वो हमने देखा था लेड का। तो लेड के बाद जितने भी एलिमेंट्स हैं तो 83 एटॉमिक नंबर है आपका बिस्मथ। तो यहाँ से इसके बाद से जो जितने भी एलिमेंट्स होंगे उनका हम देखेंगे कि उनमें से कई एलिमेंट्स हैं जो कि रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो करते हैं अनस्टेबल न्यूक्लियस होने के कारण। उसके बाद हमने देखा था कि जो न्यूक्लियर रिएक्शंस होती है वो तीन तरह की होती है। कौन-कौन सी? न्यूक्लियर रिएक्शंस या नाभिकीय अभिक्रिया। तो ये कौन-कौन से थ्री टाइप की होती है हमने पढ़ा था। ये होती है आपकी, पहला है nuclear fusion और न्यूक्लियर फिशन। तो ये दो टाइप की हमने देख ली थी कि जो आपकी न्यूक्लियर रिएक्शंस है ये दो तरह की होती है, nuclear fusion और न्यूक्लियर फिशन। जिसमें से आपका जो nuclear fusion है जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, नाभिकीय विखंडन, इसके बारे में हमने पूरा डिस्कशन कर लिया था। और इसके साथ ही हमने डिस्कस किया था क्या आपका nuclear reactor, नाभिकीय रिएक्टर।
और लास्ट में जो हमारा टॉपिक बचता है radioactivity में, वो सिर्फ आपका बच जाता है nuclear fusion, यानी कि जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, नाभिकीय संलयन। तो इसमें हमने देखा था कि न्यूक्लियर फिशन में जो है आपका क्या होता है, एक बड़ा जो अनस्टेबल न्यूक्लियस होता है, यानी कि यूरेनियम हमने देखा था। तो यूरेनियम के साथ जब बॉम्बार्डिंग होगी आपका न्यूट्रॉन की, तो जो है बैरियम क्रिप्टन के साथ साथ जो है आपका थ्री न्यूट्रॉन्स और एक लार्ज नंबर ऑफ एनर्जी जो है निकलती है, और वो एनर्जी जो है आगे हर लेवल पे ये जो रिएक्शन होगी, वो न्यूक्लियर फिशन के अंदर जो रिएक्शन होती है वो कैसी होती है, वो होती है आपकी दो तरह की। एक होगी आपकी अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन और दूसरी तरह की होगी आपकी कंट्रोल्ड चेन रिएक्शन। अब अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन तो ठीक है, आपकी न्यूक्लियर फिशन नाभिकीय विखंडन कहलाएगी। हमने देखा था जो अगर हम इस रिएक्शन को कंट्रोल कर लेंगे तो वो किसका एग्जांपल है, वो है आपका nuclear reactor. तो nuclear reactor हमने देखा था कि कैसे हम जो आपका एनर्जी होगी, कि लार्ज जो एनर्जी रिलीज होती है विस्फोट करने के बाद जो एटम बम बनता है, उसमें एटम बम किसका एग्जाम्पल है, तो एटम बम आपका न्यूक्लियर फिशन की जो फिलोसफी रिएक्शन है इसकी प्रॉपर्टीज पर आधारित है। तो न्यूक्लियर फिशन का एग्जांपल है एटम बम, जिसमें हमने देखा था क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी जो है रिलीज होती है, उसके बाद जो है एनवायरनमेंट को काफ़ी खतरा होता है। तो उसके लिए हमने देखा था कि उस एनर्जी को कम करने के लिए, उस जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो बार बार रिलीज हो रहे थे उसको हम लिमिट करने के लिए क्या करेंगे, रिएक्शन को कंट्रोल कर लें। इसके लिए हमने क्या किया था कि जो कैडमियम और बोरोन की जो लेड होंगी, आपके जो रोड्स होंगी, उसके थ्रू हमने इस रिएक्शन को कंट्रोल किया था और इसी रिएक्शन को हम कहते हैं nuclear reactor, जिसके थ्रू हम क्या है, हम हार्मफुल जो रेस है एनवायरनमेंट में, रेडियो एक्टिव रेस है, उसे भी कंट्रोल कर सकेंगे और जो एनवायरनमेंट में हार्मफुल जो एनर्जी होती है रिलीज होगी एटम बम के बाद, क्योंकि हार्मफुल रेडिएशंस निकलती है, उसको भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या था, ये सब हम पहले पढ़ चुके हैं। अभी मैंने सिर्फ एक आप कह सकते हैं ओवरव्यू जो है ले लिया है, क्योंकि टॉपिक में radioactivity टॉपिक में अब तक हम दो से तीन वीडियो कर चुके हैं। लास्ट पार्ट हमारा रह गया है nuclear fusion. तो उससे पहले मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया है कि हम क्या क्या जो है अभी तक पढ़ चुके हैं। जिन्होंने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वीडियो को ज़रूर ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि वीडियो देखेंगे उसके बाद आपको आज का जो टॉपिक है और अच्छे से समझ आएगा। तो हमने देखा था, तो अब हम दोबारा पढ़ेंगे nuclear fusion. तो अब हम क्या करेंगे, आगे जो बढ़ेंगे nuclear fusion के बारे में, यानी कि जिसे हम कहते हैं नाभिकीय संलयन। तो न्यूक्लियर फिशन में हमने देखा था कि जो यूरेनियम है, जिसका एटॉमिक नंबर कितना है आपका 92 और ये है 235 प्लस न्यूट्रॉन की अगर बॉम्बार्डिंग कराएंगे तो आपके सामने क्या निकल कर आ जाता है, आपके सामने निकल कर आते हैं दो स्मॉलर एटम्स बैरियम और क्रिप्टन, उसके साथ ही आपके तीन जो न्यूट्रॉन हैं वो आपके निकलते हैं और लार्ज नंबर ऑफ एनर्जी जो है ये आपकी मेनली निकलती है। तो ये हमने देखा था nuclear fusion के अंदर जिस, जिस पर आपका आधारित है एटम बम। तो एटम बम जो है इस थ्योरी पर जो आपका बनता है। और nuclear fusion इस थ्योरी पर कौन क्या बनता है आपका, इस पर बनता है आपका hydrogen bomb, जिसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। तो hydrogen bomb जो है आपका nuclear fusion पर जो है आधारित है। तो अभी तक हमने देखा क्योंकि जो आपका स्टेबल जो, अ, न्यूक्लियस है वो आपका काफ़ी भारी हो जाता है, अनस्टेबल होने के कारण जो है आपका उसमें फिशन होगा। ये आपका यूरेनियम क्या है, एक भारी न्यूक्लियस है, भारी अनस्टेबल न्यूक्लियस है जिसमें आपका बॉम्बार्ड कराया गया तो एनर्जी जो है रिलीज हुई, इसे हमने फिशन कह दिया। लेकिन nuclear fusion में ऐसा नहीं होता, मतलब आपका जो न्यूक्लियस होगा वो अनस्टेबल तो होगा लेकिन वो भारी न्यूक्लियस नहीं होता। तो आप कैसे कह सकते हैं, आप कहेंगे कि भारी नहीं है न्यूक्लियस। अभी तो हमने कहा कि वही एलिमेंट जो है रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो करते हैं जिनका एटॉमिक नंबर जो है आपका 82 से ज़्यादा है, लेकिन कुछ हल्के एलिमेंट्स भी यानी कि जिनका एटॉमिक नंबर इनसे कम है, जिनमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कम है, वो भी जो है आपका क्या शो करते हैं, वो भी आपका रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी जो है शो करते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हम देख लेते हैं आपका जो कार्बन है, कार्बन के आइसोटोप कौन-कौन से हैं। ये कार्बन का जो है आपका एक आइसोटोप है। तो इसमें अगर आप देखें तो इसमें आपके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स देखें तो ये कि-, क्या है आपका, ये आपका एटॉमिक नंबर शो करता है और साथ ही आपकी क्या है कार्बन के 6 उसमें प्रोटॉन पाए जाते हैं और ये क्या है मास नंबर जो कि किससे बनता है, न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन। तो इसमें आपके प्रोटॉन, अ, अगर हम, अ, न्यूट्रॉन काउंट करने हो तो इस कार्बन में आपके न्यूट्रॉन कितने हैं, तो मास नंबर 12 माइनस 6, तो ये आपके 6 जो है आपके न्यूट्रॉन्स आ गए और प्रोटॉन्स कितने हैं वो भी 6 है। अब इस आइसोटोप पर आए आपके, तो ये जो आइसोटोप है यहाँ पर आप देखेंगे तो जो आपका मास नंबर है वो कितना है 14 और minus 14 minus number of neutron करेंगे तो 14 माइनस 6 कितना आ गया, वो आ गया आपका 8। तो ऐसे आपके एलिमेंट्स, ऐसे एटम जिसमें जो आपके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है उसकी जो संख्या है वो आपकी ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा हो जाए किससे, नंबर ऑफ प्रोटॉन से। तो ये जो कार्बन का आपका वो आइसोटोप है, देखो ये जो आपका है जिसमें आपका जो है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन 6 आए हैं यानी कि प्रोटॉन के इक्विवेलेंट है। ये जो आपका कार्बन है ये रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा, लेकिन ये कार्बन, ये कार्बन का आइसोटोप जिसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जो है आपका 1.2 गुना से ज़्यादा डिफरेंस हो आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में, या फिर उससे भी ज़्यादा अगर डिफरेंस पाया जाता है नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स में, तो ऐसे जो एलिमेंट्स होते हैं वो आपके रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो करते हैं। तो ये कार्बन का जो आइसोटोप है अगर आप देखें तो ये आपका इसका एटॉमिक नंबर भी कम है, मतलब ये आपका हल्का एटम है, हल्का एटम है, इसके बावजूद जो है आपका ये रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो कर रहा है। हल्का एटम हो मतलब कहने का मतलब क्या है कि चाहे इसका जो एटॉमिक नंबर है 82 से कम है, लेकिन ये क्योंकि इसमें जो है आपका अनस्टेबल न्यूक्लियस है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कई गुना ज़्यादा है नंबर ऑफ प्रोटॉन से, इसलिए ये आपका जो आइसोटोप है रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी शो करता है। तो यहाँ से हम डिराइव करते हैं, यहाँ से हम क्या डिराइव करते हैं, nuclear fusion यानी कि जो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है उसका डेफिनेशन। तो नाभिकीय संलयन रिएक्शन यानी कि जो nuclear fusion जो रिएक्शन, ऐसी रिएक्शन या ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं जिसमें दो अनस्टेबल न्यूक्लियस, दो हल्के, दो हल्के यानी कि दो लाइट जो अनस्टेबल अस्थाई जो नाभिक होंगे न्यूक्लियस है, उनका फ्यूजन या संलयन हो, तो ऐसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, ऐसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, ऐसी रिएक्शन को कहते हैं हम nuclear fusion कहते हैं। और ऐसे इससे हम क्या बनाते हैं, इसी थ्योरी पर हम जो है hydrogen bomb जो है वो बनाते हैं। तो दो, जब दो लाइट अनस्टेबल न्यूक्लियस आपस में फ्यूज हो जाए तो उससे जो है आपका उस रिएक्शन को हम nuclear fusion या नाभिकीय संलयन रिएक्शन जो है कहते हैं। एग्जाम्पल देख लें इसका, एग्जाम्पल देखते हैं हम। तो हाइड्रोजन के कौन कौन से जो आपके हैं हाइड्रोजन के आइसोटोप हमने देखा था, तीन आइसोटोप होते हैं, protium, deuterium, tritium. Protium, deuterium, <coughs> sorry, तो ये आपका प्रोटियम पहला, तो प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ये है ट्रिटियम। तो ये हमने देखा था कि जो हाइड्रोजन के है तीन आइसोटोप होते हैं, प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्राइटियम। तो इसमें से जो आपका ड्यूटेरियम और ट्राइटियम है, ये जो हाइड्रोजन के आइसोटोप है, ये आपके क्या करते हैं, ये आपका nuclear fusion जो रिएक्शन है नाभिकीय संलयन में जो है हिस्सा लेते हैं। तो देख लेते हैं कैसे। तो दो हाइड्रोजन के जो आइसोटोप यानी कि ड्यूट्रियम और ट्राइटियम, इसमें ये जब आपस में रिएक्ट करेंगे तो इसके लिए जो पहले तो ये जो दो अनस्टेबल न्यूक्लियस है, दो छोटे अनस्टेबल न्यूक्लियस है, आपस में फ्यूज कब करते हैं? आपस में फ्यूज तभी करेंगे। यहाँ पर हमने nuclear fusion में क्या देखा था कि जब जो है आगे nuclear fusion रिएक्शन आगे तभी बढ़ती है जब हैवी न्यूक्लियस आपका यूरेनियम था उसके साथ न्यूट्रॉन्स जो है बोम्बार्ड कराया जाए। तो यहाँ पर nuclear fusion रिएक्शन तभी होगी आपके दो अनस्टेबल जो हल्के जो न्यूक्लियस है वो तभी आपस में जो फ्यूज होंगे जब यहाँ पर जो है क्या दिया जाए, यहाँ पर कुछ एनर्जी भी लगाई जाए। और यहाँ पर जो एनर्जी लगाई जाती है, कहा जाता है कि वो किसके इक्वल है, वो इतनी एनर्जी nuclear fusion रिएक्शन में चाहिए जितनी एनर्जी जो है आपका nuclear fusion रिएक्शन में स्टार्टिंग में ही जितनी एनर्जी जो है रिलीज होती है एक एटम बम के विस्फोट के दौरान, उतनी एनर्जी किसी भी एटम, किसी भी nuclear fusion रिएक्शन यानी कि जो नाभिकीय संलयन प्रक्रिया है उसमें उतनी एनर्जी जो है आपका उन्हें फ्यूज करने के लिए, दो अनस्टेबल न्यूक्लियस को आपस में फ्यूज करने के लिए उतनी एनर्जी चाहिए। तो इतनी एनर्जी जब हम दो हल्के अनस्टेबल न्यूक्लियस को देंगे तो ये आपका कन्वर्ट हो जाते हैं हीलियम में, आपके जो है कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये जो आपकी रिएक्शन है, ये आपकी रिएक्शन किसमें यूज होती है, ये जो थ्योरी यूज होती है nuclear fusion रिएक्शन में, जो कि क्या बनाती है आपका hydrogen bomb जो है वो बनाती है। तो ये है nuclear fusion. तो nuclear fusion में क्या है कि इसमें दो हल्के अनस्टेबल जो न्यूक्लियस हैं वो फ्यूज़ करते हैं। फ्यूज़ तभी करेंगे जब उन्हें कुछ जो है एनर्जी दी जाए। और कितनी एनर्जी उन्हें चाहिए होती है, जितनी जो है आपका एक एटम बम के विस्फोट के दौरान यानी कि जो आपकी nuclear fusion रिएक्शन में जो स्टार्टिंग में जितनी एनर्जी रिलीज होती है उतनी एनर्जी किसी भी nuclear fusion रिएक्शन के दौरान शुरुआत में इतनी एनर्जी चाहिए किन्हीं भी दो अनस्टेबल हल्के न्यूक्लियस को फ्यूज कराने के लिए। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये थ्योरी यूज होती है आपके nuclear fusion रिएक्शन में, जिसके थ्रू जो है आपका hydrogen bomb जो है बनाया जाता है। तो इसी के साथ हमारा जो ये टॉपिक था radioactivity या रेडियोधर्मिता, ये जो टॉपिक था इसी के साथ हमारा जो है पूरा कंप्लीट हो जाता है, जिसमें हमने एक एक चीज़ पूरी देखी है। सबसे पहले हमने देखा था पूरा इंट्रोडक्शन कि radioactivity किसने डिस्कस की, किसने इसके बारे में बताया, कैसे जो आपके बैक्यूरल जो साइंटिस्ट हुए थे उन्होंने देखा कि अपनी लेबोरेटरी में कि कोई उन्होंने एलिमेंट रख दिया था, जिस कुछ दिनों बाद आए तो उसने उन्होंने देखा अपनी टेबल पर कि उस एलिमेंट के सामने जो स्क्रीन थी वो पूरी काली पड़ गई। उसके बाद वहाँ से उन्हें radioactivity का जो आइडिया आया।
उसके बाद मैडम क्यूरी के द्वारा भी जो दो आपके आइसोटो रेडियो एक्टिव एलिमेंट की खोज की गई, कौन कौन से, रेडियम और आपका पोलोलैंड। साथ ही उन्होंने क्यूरी टेम्परेचर के बारे में भी बताया। उसके बाद हमने देखा कि जो रेडियो एक्टिव जो आपका यूज़ होती है ये आपका कैंसर ट्रीटमेंट में भी यूज़ होती है। कौन कौन से रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट यूज़ होते हैं, कौन सी जो रेडिएशन यूज़ होती है, ये सब हमने देख लिया था। उसके बाद कहाँ ये जो radioactivity की क्या क्या एप्लीकेशन है, कहाँ कहाँ यूज़ होती है, तो न्यूक्लियर फिशन, nuclear fusion, इसके साथ ही nuclear reactor में इसकी क्या एप्लीकेशन है, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था। तो chemistry सीरीज में आज ये जो हमारा सेकंड थर्ड जो टॉपिक था radioactivity, ये भी आज की वीडियो के साथ हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाता है। तो कोई डाउट रह गया हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thank you so much.